नायरा एक अपाहिज लड़की थी जिसकी माँ की बचपन में ही मौत हो चुकी थी और नायरा का पिता दूसरी शादी कर लेते हैं और उसके लिए एक सौतीली माँ घर ले आते का स्कूल जाना भी बंद करा देती है और उसको घर के सारे काम करा देती है और उसे बार बार मारती और पीटती रहती है। एक दिन अक्षरा बर्तन साफ कर रही होती है, तभी अक्षरा वहां आती है और उससे कहती है, ए लड़की, तेरे बर्तन अभी तक नहीं धुले, अब चल मेरे साथ, मेरे पैर आकर दबा, इतनी मोटी हो रही है, खाती रहती है सारे दिन, जरा भी काम नहीं करती और उसे मारने लगती है। तभी समय गुजरता जाता है और एक दिन अक्षरा की बहन वर्षा भी वहां आ जाती है, जो अक्षरा से भी ज़्यादा चालाक लड़की थी। तभी वर्षा अक्षरा से कहती है, आप क्यों परेशान हैं दीदी, मुझे बताइए। तभी अक्षरा बताती है, ये नायरा कुछ भी काम ठीक से नहीं करती और मुझे परेशान करती रहती है, बताओ वर्षा मैं क्या करूं। उसकी ऐसी परेशानी देखकर वर्षा कहती है कि आप चिंता ना करें दीदी, आज से आपकी परेशानी सारी ख़त्म, मैं उसे देख लूँगी। और उसे एक दिन वर्षा बुलाती है, नायरा इधर आओ, मेरे लिए नहाने के लिए पानी गर्म करके ला। तभी नायरा किचन में जाकर पानी गर्म करने लगती है और नायरा इधर उधर होने के बाद वर्षा वहां आके पानी को बहुत तेज गर्म करने लगती है और बाथरूम में ले जाती है। तभी वहां बाथरूम में चिल्लाती है और नायरा को बुलाती है, नायरा नायरा। तभी नायरा वहां आती है और उससे कहती है, मैं इतने गर्म पानी से नहाऊंगी। तभी नायरा बोलती है, नहीं मैंने तो कम पानी किया था। और तभी उसका हाथ गर्म पानी में डाल देती है और उसका हाथ जल जाता है। तभी तभी वो नायरा रोने लगती है और रो रो कर अपनी माँ के फोटो के पास पहुंच जाती है कि माँ आप मर गई पर मुझे अपने साथ क्यों नहीं ले गई, और रोने लगती है और रो रो कर वह घर से निकल जाती है कि अब मैं यहाँ कभी नहीं आऊँगी, और जाकर एक जंगल में पहुँच जाती है। उस जंगल में वहाँ तभी एक भूतनी प्रकट होती है और उसे रोता देख बोलती है, अरे वाह, आज तो ताज़ा मांस खाने को मिलेगा। तभी नायरा बोलती है, आंटी आप मुझे जल्दी से जल्दी मार डालो और खा लो। तभी भूतनी बड़े से देखती है कि ये लड़की तो मुझसे जरा भी नहीं डर रही, क्या बात है। तभी बोलती है, अरे बेटा क्या बात है। तभी नायरा रो रो कर उसे पूरी कहानी सुना देती है और नायरा उसकी माँ का फोटो का ध्यान करती है और समझ जाती है कि ये उसी की बेटी है। तभी उससे पूछती है, क्या तू कार्तिक की बेटी है?
और वह कहने लगती है हाँ। तो वो उसे बताती है कि बेटा तू चिंता मत कर, मैं उन सबको देख लूँगी, मैं ही तेरी माँ हूँ, चल अब तू घर चल। तभी वह घर चली जाती है और अक्षरा जैसे ही उसे देखती है उससे सारे सारे काम फिर से करवाने लगती है। पर इस बार ऐसा कुछ नहीं, नायरा जल्दी जल्दी काम कर लेती है और वह भूतनी जादू के सहारे नायरा का सारा काम जल्दी जल्दी निपटा लेती है। तभी अक्षरा सोचती है, अरे अब इसे मैं कैसे मारूं, और सोचने लगती है। तभी वहां वर्षा फिर से आ जाती है और वर्षा कहती है, क्या हुआ दीदी? वो कहती है, पता नहीं इस नायरा को क्या हुआ है, वह काम बहुत जल्दी जल्दी करने लगती है। तभी वर्षा कहती है, आप चिंता नहीं कीजिए दीदी, मैं अभी देखती हूँ उसे। और वह फिर से वही तरीका अपनाती है और नायरा से कहती है, जा मेरे लिए नहाने के लिए पानी गर्म करके ला। जैसे ही नायरा किचन में जाती है तो वर्षा और तेज पानी गर्म कर देती है और उसे बाथरूम में नहाने के लिए बुलाती है। तभी वर्षा वहां जाती है और जैसे ही उस पर पानी डालने की कोशिश करती है तभी वर्षा पर भूतनी जादू के सहारे पूरा पानी डाल देती है और वर्षा जलकर बेहोश हो जाती है। ये देखकर वहां अक्षरा भी आ जाती है और नायरा पर चिल्लाने लगती है। तभी भूतनी अक्षरा की भी खूब पिटाई करती है, पर नायरा यह देखकर अच्छा नहीं लगता और रोने लगती है कि प्लीज आंटी आप मेरी माँ को छोड़ दीजिए, वह मेरी माँ कभी ऐसा नहीं करेगी। तभी भूतनी वर्षा और अक्षरा को माफ़ कर देती है और उनसे कहती है कि देखा, जिस बेटी के पीछे आप बचपन से हाथ धो के पड़े थे उसी बेटी ने आज तुम्हारी जान बचाई है। बेटी को आप आज से सीने से लगाकर पालना और उसका पूरा पालन पोषण ध्यान से करना। और अक्षरा माफ़ी मांगती हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी। आपको आज की कहानी कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट्स बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए। यदि वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली नई वीडियो में।